अच्छा तो क्लास हम लोगों ने ये कंप्लीट चैप्टर पढ़ लिया, इसकी स्टोरी पढ़ ली है। तो इसके स्टार्ट में इन्होंने हमें क्वेश्चंस दिए थे दो, हमने अब उनका आंसर तो आप लोगों को पता लग जाना चाहिए कि क्या है। इधर इन्होंने दिया हुआ है what happened to the merchant's ship, merchant की शिप्स के साथ क्या हुआ था? उसकी शिप्स इंडियन ओशन में डूब गई थी, यही हुआ था ना। और दूसरा क्वेश्चन है who played a trick on the merch who played a trick, वो पूछ रहे हैं कि किसने ट्रिक्स खेली थी, मर्चेंट ने ट्रिक प्ले की थी, मनी लैंडर ने की थी, या मर्चेंट की वाइफ ने। तो जैसे हम लोगों ने स्टोरी पढ़ी है उससे तो हमें यही पता लगता है कि पहले मनी लैंडर उनके साथ ट्रिक उन पे प्ले करने लगा था ट्रिक, फिर मर्चेंट की वाइफ को इस बात का पता लग जाता है, तो फिर मर्चेंट की वाइफ क्या करती है, वो मनी लैंडर के साथ ही ट्रिक प्ले करती है। तो फर्स्ट वाले का आंसर तो है merchants merchants ships were sank in the Indian Ocean. ठीक है, ये मैं आप लोगों को दिखा भी देती हूँ, आप लोग पोज करके अपनी अपनी नोटबुक्स में नोट कर लें। फर्स्ट वाले का आंसर ये है, answer number one, the merchants ship were sank in the Indian Ocean. ठीक है, और सेकंड वाले का आंसर ये है the money lender played a trick. ठीक है, उसने ट्रिक प्ले की थी which the merchant's wife noticed, merchant की वाइफ ने उसका नोटिस ले लिया था। So the merchant's wife played a trick on the money lender. तो फिर जो मर्चेंट की वाइफ थी उसने ही ट्रिक मनी लैंडर पे प्ले मनी मनी लैंडर के साथ तो मनी लैंडर पे ट्रिक प्ले की थी। तो ये आप आंसर्स लिख लें। नेक्स्ट आप लोग वापस बुक पे आएँ और अब आप लोग निकालें पेज 81। इसके नीचे इन्होंने एक्सरसाइज दी हुई है, choose the correct words to complete these sentence. Page 81 पे क्लास <clears throat> ये इन्होंने हमें वर्ड्स दिए हुए हैं, spices, lend, debt, sink, castle, prison, trick. ठीक है, इन वर्ड्स को हम लोगों ने ये ये ब्लैंक्स हमने पढ़नी है और हमने देखना है कि कौन सा वर्ड जो है वो किस ब्लैंक में आता है। ठीक है, तो पहले तो मैं आपको बता दूं स्पाइसेस का मतलब होता है मसाला, लैंड का मतलब होता है मतलब कि जैसे कि लोन लेना या कर्ज ले, लोन लेना, ठीक है, उधार लेना। डेप्ट का मतलब होता है कर्जा, और सिंक का मतलब होता है डूब डूबना यानी, कास्टल महल को कहते हैं, प्रिजन जेल को कहते हैं, ट्रिक कहते हैं यानी किसी किस्म की कोई आ, क्या कहें, किसी के साथ ट्रिक प्ले करना यानी कोई चालाकी कह लो, इस टाइप का कुछ। ठीक है, तो देखें अब फर्स्ट वाली मैं रिपीट करती हूँ और आपको बताती हूँ इसमें क्या आएगा। Things dash when they fall when they fall through water. इधर क्या आना चाहिए? वो कह रही हैं कि चीज़ें डैश हो जाती हैं जब वो पानी में जाती हैं। क्या होती हैं? डूब जाती हैं। तो इसके अंदर आएगा sink. First filling the blank में आएगा सिंक, एस आई एन के, ठीक है, सिंक। सेकंड वाली देखें, you you use different then dash, you use different dash when you cook. You use different, आप मुख्तलिफ इस्तेमाल करते हो डैश व्हेन यू कुक, जब आप कुकिंग करते हो। क्या इस्तेमाल करते हो आप कुकिंग के दौरान? स्पाइसेस इस्तेमाल करते हो ना, तो यहाँ पे आएगा spices, S P I C E S, इस ब्लैंक में आएगा स्पाइसेस। अब इसी तरह नंबर थ्री वाली पे आ जाएं, इसमें है you should not a play, आप आपको नहीं खेलना चाहिए a dash on the other people, क्या नहीं खेल दूसरे लोगों के साथ, इट्स रॉन्ग क्योंकि ये गलत है। दूसरे लोगों के साथ क्या नहीं खेलनी चाहिए? ट्रिक, यानी कि दूसरे लोगों के साथ गलत ट्रिक नहीं प्ले करनी चाहिए, ठीक है। T R I C K, trick आएगा। नंबर फोर पे है a place with strong walls is called a dash. A place एक जगह, विद अ स्ट्रॉन्ग मजबूत, वॉल्स दीवारें, वो भाई एक ऐसी जगह जिसकी मजबूत दीवारें हैं उसे क्या कहा जाता है? कार्ड कहना, आ, क्या कहा जाता है? आ डैश कास्टल, यहाँ पे आएगा castle, C A S T L E castle, C A S T L E castle, ठीक है क्लास। नंबर फाइव वाले में देखें, the merchant could not repay his, जो मर्चेंट था वो नहीं अदा कर साथ कर सकता था, रीपे दोबारा से नहीं अदा कर सकता था, हिज क्या डेप्थ, D E B T debt, ठीक है, टू द मनी लेंडर, किसको? मनी लेंडर को। The merchant could not repay his D E B T debt to the money lender, ठीक है, यहाँ डेप्ट आएगा। नंबर सिक्स में देखें, I can dash you my dictionary, मैं I can I can lend, lend कहते हैं कि भाई मतलब मैं तुम्हें उधार देता हूँ, लैंड कर्जा देना या लेना। I can lend, L E N D lend you my dictionary but please, लेकिन मेहरबानी करके गिव इट बैक सून, तो मुझे ये जल्दी वापस लौटा देना। पीपल, नंबर सेवन का देखें, people who steal who steal go to dash, इसके अंदर क्या आएगा? इसमें आएगा P R I S O N, prison, ठीक है। इसमें आएगा पी आर आई, दोबारा लिखें, दोबारा नहीं लिख लें आप लोग, P R I S O N. समझ गए क्लास? ये पूरी हो गई। वो लोग जो क्या करते हैं, चोरी करते हैं, वो कहाँ जाते हैं? जेल, ठीक है। पीपल लोग, स्टिल का मतलब होता है चोरी। वो लोग जो चोरी करते हैं वो कहाँ जाते हैं? जेल। प्रिजन का मतलब होता है जेल, ठीक है क्लास। तो ये भी हो गया। तो हमारा ये वाला चैप्टर जो है ना, ये ऑलमोस्ट कंप्लीट है क्लास, ये हम लोगों ने कर लिया। तो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट टाइम मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।
बहुत।